सो गाइस बहुत सारे मेरे भाई लोग का Groww app में feature and option trading activate नहीं हो रहा है। वो लोग डीमेट रिपोर्ट भी लगा चुके हैं, बैंक स्टेटमेंट भी लगा चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद भी उनका या तो रिजेक्ट हो जा रहा है या फिर पेंडिंग में पड़ा हुआ है या फिर ओटीपी ही नहीं आ रहा है। तो आज के इस वीडियो में आप लोग को बहुत ही आसान भाषा में बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग अपने फीचर एंड option trading को activate कर सकते हैं Groww app में। बेसिकली इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाया है, लेकिन आज के वीडियो में बहुत ही आसान भाषा में आप लोग को बताने वाला हूँ। अब कुछ लोगों का ये सवाल है कि नहीं भाई, कितने दिनों का डीमेट रिपोर्ट अपलोड करें, कितना पुराना अकाउंट होना चाहिए, तो आप लोग के सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में मिलने वाला है। बेसिकली देखिए, मैंने पहले वीडियो में आप लोगों को बताया था कि जो feature and option trading activate कर रहे हो तो इसमें आप लोग डीमेट रिपोर्ट अपलोड कर सकते हो। अब बेसिकली आप लोग डीमेट रिपोर्ट कहाँ से डाउनलोड करेंगे, यहाँ पर क्लिक कर रहे होंगे, इसके बाद रिपोर्ट में जा करके यहाँ से डीमेट रिपोर्ट पर जो है डाउनलोड करके अपलोड करते होंगे। इसके बाद जो है फीचर एंड option trading को activate करते समय इसे अपलोड करते होंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मैंने आप लोग को पहले भी बताया था कि कम से कम आपके अकाउंट में कम से कम एक आध दो जो है शेयर, सेल और बाई होना चाहिए, ठीक है। सेल और बाई होना चाहिए तभी आप लोग का ये काम करेगा, अदरवाइज शेयर रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हमारे भाई लोग क्या कर रहे हैं, जैसे कि कोई कंपनी का शेयर दस रुपया पाँच रुपया है तो वो क्या कर रहे हैं कि सौ दो सौ रुपया के शेयर परचेज कर ले रहे हैं, ठीक है। इसके बाद उसे सेल कर दे रहे हैं, फिर सौ पचास रुपये के शेयर जो है परचेस कर ले रहे हैं, बाई कर ले रहे हैं। इसके बाद जो है कि उसका डीमेट रिपोर्ट डाउनलोड करके अपलोड कर दे रहे हैं। तो भाई अगर आप दस पाँच रुपया वाला काम करोगे तो आप लोग का रिजेक्ट तो होगा ही ना। इसलिए कम से कम एक हज़ार रुपये का, ठीक है, शेयर आप लोग बाई करो, ठीक है, कम से कम एक हज़ार रुपये का। बाकी बारह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपये लगा सकते हो, आप लोग का पैसा कहीं जाने वाला है नहीं। किसी ये ऐसे कंपनी का शेयर परचेज़ करो जिसका शेयर वैल्यू गिरे ना, ठीक है। तो कम से कम हज़ार बारह सौ रुपया का शेयर परचेज़ करो। जैसे कि आज अगर शेयर परचेज़ किए हो, आज शेयर बाई किए हो, तो परसों दिन यानी कि एक आध दो दिन बाद आप लोग डीमेट रिपोर्ट में जा करके यहाँ से डीमेट रिपोर्ट अपना डाउनलोड मारो, ठीक है। और ये डाउनलोड मारने के बाद सिंपली आप अपनी, आप अपने जो है कि अपने जहाँ पर activate करते समय आप लोगों से स्टेटमेंट या फिर पीडीएफ मांगा जाता है उसे पीडीएफ फॉर्म में अपलोड कर दो, ठीक है। आप लोगों को कोई भी परेशानी नहीं होगा, आप लोगों का डीमेट जो है फीचर एंड option trading है वो activate हो जाएगा, ठीक है। आप लोगों को कोई भी परेशानी नहीं होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा भी activate हो चुका है। अब कुछ मेरे भाई लोग का ये कहना है कि भाई बैंक स्टेटमेंट अपलोड करें, कितने दिनों का अपलोड करें। तो देखिए मैं आप लोग को बता दूं, कई बार ऐसा होता है कि हम लोग बैंक स्टेटमेंट जो अपलोड करते हैं, ठीक है, activate करते समय फीचर एंड option trading को, तो हमारे जो पीडीएफ होता है, जो बैंक के द्वारा स्टेटमेंट मिलता है, कभी-कभी वो ज़्यादा साइज में होता है, ठीक है, कभी-कभी सफिशियंट नहीं होता है, कभी-कभी चार पाँच ही ट्रांजेक्शन उसमें होते हैं। तो बेहतर ये है, और कभी-कभी तो किसी किसी का तो मान लो अगर छः महीना का भी है तो उसमें ट्रांजेक्शन इतना कम होता है कि वो भाई Groww app वाले जो है सेटिस्फाइड ही नहीं होते हैं कि आपको फीचर एंड option trading दे सकें। क्योंकि बेसिकली आप देखिए ट्रेडिंग करने जा रहे हैं, अगर आप दस हज़ार, पाँच हज़ार रुपया, चार हज़ार रुपया अगर अपने अकाउंट से लेन देन करते हैं तो भाई देखिए आप लोग को जल्दी परमिशन नहीं मिलेगा। अगर आप लोग को बैंक स्टेटमेंट लगाना है तो ऐसा है कि पच्चीस पचास हज़ार रुपया का ट्रांजेक्शन होना चाहिए, ठीक है, मतलब बढ़िया ट्रांजेक्शन हो कुल मिला करके, जिससे कि आपका ट्रांजेक्शन का वैल्यू देख करके भी लोग समझ सके कि नहीं हाँ आप ट्रेडर हैं, आप ट्रेड कर सकते हैं। अब सौ पचास रुपये का भाई अगर आप स्टेटमेंट अपलोड करोगे तो वो जल्दी आप लोग का activate होने वाला नहीं है, ठीक है। तो ये आप लोग तरीका अपना सकते हो, ये दोनों तरीका है, लेकिन बेहतर तरीका, आसान तरीका है कि आप लोग डीमेट रिपोर्ट अपलोड करो, आज शेयर बाई करो बारह सौ पंद्रह सौ रुपये का, ठीक है, दो हज़ार रुपये का। इसके बाद दो दिन बाद जो है उसका डीमेट रिपोर्ट डाउनलोड करो, उसे जो है कि अपलोड कर दो, ठीक है। उसी के माध्यम से आप लोग अपना फीचर एंड option trading को activate करो, ठीक है। यही तरीका है, बेस्ट तरीका है। अब कुछ लोग भाई लोग का बोल रहे हैं कि भाई ओटीपी नहीं आ रहा है, ओटीपी नहीं आ रहा है, तो मैं बता दूं ओटीपी इसलिए नहीं आ रहा है, ठीक है, हो सकता है कि आपका मोबाइल नंबर रिचार्ज ना हो, या फिर हो सकता है उस समय जो है Groww app का सर्वर डाउन होने का तो कोई चांस ही नहीं है, लेकिन हो सकता है कि कोई रीज़न हो जिसकी वजह से ओटीपी ना आ रहा हो, ठीक है, जिससे कि जैसे कि सर्वर डाउन हो गया या फिर इंटरनेट जो है या फिर आपके मोबाइल का नेटवर्क इस तरीके से, नहीं तो Groww का सर्वर कभी डाउन नहीं होता है, ठीक है, और आपका मोबाइल भी रिचार्ज में भी नहीं होगा, इसलिए ओटीपी नहीं आ रहा है, बाकी कोई भी रीज़न नहीं है। मैंने जो तरीका बताया इसे फॉलो करके आप लोग बहुत ही आसानी से अपना फीचर एंड option trading को activate कर सकते हो। तो हम लोग मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई आपके मन में सवाल है तो आप लोग मुझे कमेंट में बताएं, और मिलते हैं फिर किसी नए जानकारी के साथ।